अरे तुझको diabetes है, कोई बात नहीं, शक्कर नहीं पर गुड़ अच्छा है, गुड़ की चाय पी ले, गुड़ की बनी मिठाइयाँ खा ले। पर ऐसे में सच में क्या हमारे सेहत के लिए गुड़ अच्छा है या नहीं, ये हमारे लिए जानना बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम देखें तो आज की जनरेशन नेचुरल चीज़ों की तरफ ज़्यादा मुड़ने लगी है एज़ कंपेयर टू आर्टिफिशियल यानी कृत्रिम चीज़ों से। तो कई बार नेचुरल शुगर जो हम पाते हैं उसमें हम जो यूज़ करते हैं या जिस चीज़ों का इस्तेमाल होता है वो शक्कर नहीं होती है, बल्कि या तो गुड़ और या तो खजूर की पेस्ट का इस्तेमाल होता है। पर क्या नेचुरल शुगर्स भी हमारे शरीर में शुगर लेवल्स को अफेक्ट करती है? क्या इसका सेवन बिल्कुल हमारे शरीर के लिए सेफ है? ये हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। गुड़ क्योंकि एक नेचुरल स्वीटनर है जो शक्कर की तरह आर्टिफिशियल स्वीटनर नहीं होता है या जिसमें शक्कर की तरह अधिक तरह से प्रोसेसिंग नहीं की जाती है, जिस वजह से गुड़ में विटामिन्स और मिनरल्स कई अधिक मात्रा में पाए जाते हैं शक्कर के कंपैरिजन में। पर क्योंकि इस पे प्रोसेसिंग ज़्यादा नहीं होती है, इसमें जो गुण है या इसमें जो विटामिन्स और मिनरल्स है वो अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, तो क्या हम इसका सेवन नियमित रूप से कर सकते हैं? और ऐसी बीमारी में जिसमें हमें मीठा खाने के लिए पूरी तरह मना किया जाता है, तो वो हम आप इस वीडियो में जानेंगे। तो गुड़ की nutritional value क्या होती है? अगर हम देखें तो गुड़ का जीआई यानी ग्लाइसेमिक इंडेक्स 84.4 होता है, जो एक हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड लिस्ट में आता है। साथ ही गुड़ में कैलोरीज बहुत अधिक होती है। तो अगर हम देखें 100 ग्राम गुड़ में लगभग 383 कैलोरीज होती है, 98.9 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो शुगर की फॉर्म में होते हैं, 11 ग्राम आयरन यानी लोहा होता है, और इसी के साथ साथ इसमें मैग्नीशियम, कॉपर और इतर विटामिन्स और मिनरल्स भी पाए जाते हैं। गुड़ आयरन का एक बहुत अच्छा स्रोत है, एक बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। पर ऐसे में अगर आपको diabetes है तो जैसे हमने देखा कि इसमें शुगर यानी कार्बोहाइड्रेट बहुत हाई मात्रा में पाया जाता है, इस वजह से आपको गुड़ के सेवन के लिए diabetes में एक स्ट्रिक्ट नो यानी मनाही की जाती है। इसकी वजह ये भी है क्योंकि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत हाई होता है, तो जब भी आप गुड़ का सेवन या तो डायरेक्ट गुड़ का सेवन या किसी मिठाई में इसका सेवन या आप शक्कर की जगह अगर गुड़ की चाय भी लेते हैं, तो ऐसे करने से आप देखेंगे कि आपके शुगर लेवल्स में तुरंत वृद्धि दिख रही है, यानी तुरंत बढ़ावा दिख रहा है, और जो आगे जाके आपको diabetes के कॉम्प्लिकेशंस की तरफ ले जाता है। इसीलिए गुड़ diabetes के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं है। अगर ऐसी कुछ स्थिति हुई है जिसमें आपके शुगर लेवल्स बहुत लो हो चुकी है तो ऐसे में आप गुड़ का छोटा सा टुकड़ा खा सकते हैं। पर अगर आप सोच रहे हैं कि रेगुलर बेसिस पे, जैसे कुछ लोग अभी भी खाने के बाद उन्हें कुछ मीठा खाना होता है और ऐसे में अगर वो सोचते हैं कि बाकी कुछ तो अगर मैं नहीं खा सकता तो मैं गुड़ ही खा लूँ, तो ये आप गलत सोच रहे हैं। क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके शुगर लेवल्स बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं हैं, जिस वजह से आपके डॉक्टर्स आपकी दवाइयों में बढ़ाई कर सकते हैं। और मेन रीज़न है कि आप अगर गुड़ खाना ही बंद कर दें तो आपकी शुगर लेवल्स नॉर्मल आ सकती है। इसीलिए diabetes me gud ये एक अच्छा विकल्प नहीं होता है। इसीलिए diabetes में हम कहते हैं कि किसी भी मीठी चीज़ें या मिठास से हमें बचना होगा और गुड़ उनमें से एक है। तो आप ज़रूर ध्यान रखें कि आप इसका सेवन बिल्कुल ना करें। नियमित रूप से आप अगर आपकी शुगर्स नाप रहे हैं और अगर बहुत लो हो गई है तो ऐसी स्थिति में आप थोड़ा सा खा सकते हैं, वरना आप इसका सेवन बिल्कुल नहीं करेंगे। Thank you.